हम scindia जी को 1980 में अर्जुन सिंह जी ने और संजय गांधी जी ने मुझ पर दायित्व सौंपा था, सौंपा था कि हम स्वर्गीय श्रीमंत madhavrao जी scindia को कांग्रेस में लाएं। और मुझे इस बात को कहने में कहीं हिचक नहीं है कि ये काम संजय गांधी जी ने और इंदिरा जी ने मुझको और अर्जुन सिंह जी को सौंपा था। और मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि हम माधवराव जी महाराज को कांग्रेस में लाए और उसमें आकर उन्होंने अपनी एक छवि इस एक अच्छे मंत्री के रूप में, एक अच्छे राजनेता के रूप में बनाई। उन्होंने हमने मिलकर पूरे fwalior चंबल और Madhya Pradesh में विकास का जो भी कर सकते थे हमने किया। यही पाइपलाइन जो गैस पाइपलाइन निकल रही है, पहले शामगढ़ से निकल रही थी, उसको हमने दोनों ने मिलकर इसको हजीरा vijaypur जगदीशपुर की लाइन, लाइन लाए, जिसकी वजह से हमारे एनएफएल और गेल आया और इसका पूरा श्रेय जाता है तो हमारे स्वर्गीय श्रीमंत madhavrao scindia और मुझको जाता है, जिनकी हम लोगों ने राजीव गांधी जी से मिलकर ये कराया है। आज आप देखेंगे कि vijaypur एक, एक प्रमुख केंद्र हो गया है हमारे प्रदेश में इसका इंडस्ट्रियल एडवांसमेंट का। इसी तरह से मैंने पूरा ये इलाका गुना संसदीय क्षेत्र, इसमें मैं हस्तक्षेप नहीं करता था, मुख्यमंत्री के रूप में भी हस्तक्षेप नहीं करता था, लेकिन उसके उनके देहांत के बाद jyotiraditya scindia जी आए और उनको भी मैंने वही सहयोग दिया और उनको कभी भी मैंने Madhya Pradesh में राजनीति में कभी भी उनको मैं अभी कभी उनके लिए आ, बीच में आड़े नहीं आया। हमेशा मैं बड़ा, बड़ा कहता था क्योंकि मेरे पुत्र समान पहले भी थे, आज भी हैं, लेकिन जिस प्रकार से सरकार गिराई उन्होंने, मैं इस बात के लिए उन्हें कभी माफ नहीं करूंगा। आखिर कांग्रेस पार्टी ने उन्हें क्या नहीं दिया, हर काम उनका किया, मंत्री पद दिया, उनके कहने से मंत्री बनाए, उनके कहने से हर प्रकार का हम लोगों ने समर्थन किया। अब 2018 में 114 में से 22 विधायक उनके साथ थे और जिस उनको हम मुख्यमंत्री कैसे बना देते, जहां बहुमत अपो-, अपार बहुमत kamalnath जी के साथ था, तो उनको मुख्यमंत्री हम कैसे बना सकते थे। पूरे तरीके से हम लोगों ने उनके उसके बाद भी सहयोग किया। जो उन्होंने मंत्रिमंडल में नाम दिए वो हमने लिए, जो मंत्रालय मांगे वो दिए, जो काम चाहते थे वो हमको किया। scindia स्कूल की जमीन निःशुल्क दी kamalnath जी ने, जो कि आज अपने आप में उसके खिलाफ अनेक बातें होती हैं। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि 2018 में बड़ी मुश्किल से हम लोगों की सरकार बनी थी और सरकार अच्छी चल रही थी, वादे पूरे किए जा रहे थे।
किसानों के कर्जे माफ हो रहे थे, बिजली के बिल घटते चले जा रहे थे और जो माफिया राज था, जिन्होंने सरकारी जमीनों पर बड़ी बड़ी कॉलोनी काट ली थी, बड़े बड़े मकान बना दिए थे, उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई थी। भ्रष्टाचार के, के ऊपर जांच शुरू हो गई थी और उन भ्रष्टाचार के आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई जब चालू हो रही थी, जिसमें कि व्यापम के अंदर shivraj singh chouhan और उनके सभी साथियों को आरोपी बना सकते थे, इससे हड़बड़ाकर इन लोगों ने षड्यंत्र रचा और विधायकों को 25 से 50 करोड़ रुपए देकर उन्होंने खरीद लिया और आप द्वारा चुनी हुई सरकार गिरा दी। मेरा आपसे यही कहना है कि पिछले पांच साल में पंद्रह महीने छोड़ दिए जाएं, जितना भ्रष्टाचार मैंने देखा है, मैंने कभी उम्मीद भी नहीं की थी कि इस प्रकार का भ्रष्टाचार होता होगा। हर चीज के लिए कमीशन, और यहां तो हद ही हो गई। यहां के माननीय मंत्री जी का हाल तो यह था कि रेट लिस्ट टंगी हुई थी कि कितना काम है, कितने पैसे ले आओ, तुमको जो बनाना बनाओ, और उस पर खुली छूट थी। अभी मैं <clears throat> एक जगह गया था, बेरसिया में, मुझे बताया गया वहां के सांसद महोदय ने किसी को के नाम से सांसद निधि का काम किसी को सौंपा था। उसने 45 लाख रुपए उसने इकट्ठे कर लिए एक व्यक्ति ने, और उसके बाद वो गायब है 45 लाख रुपए लेकर। हर चीज की रेट लिस्ट टंगी है, विधायक जी की रेट लिस्ट है, कोई काम होगा 25% लाओ, 30% लाओ। मुझे बताया गया कि यहां बस स्टैंड ऐसी जगह खड़े कर बना दिए जहां के बसें नहीं जा सकती। यहां पर टैंकर के अंदर गोपीलाल जी हमारे मित्र रहे हैं और आज भी मित्र हैं, लेकिन जो विकास की बात हम लोगों ने सोची थी, आज मुझे इस बात की खुशी है कि आ, हमारे उम्मीदवार ने, पंकज ने एक संकल्प पत्र प्रमाणित किया है। गुना शहर की प्रगति क्यों नहीं हो पा रही है? क्योंकि गुना शहर आसपास बढ़ नहीं रहा है। यदि आप देखेंगे तो हमने राघोगढ़ को बाहर निकालने के लिए सादा तैयार किया। आज सादा कॉलोनी बेहद अच्छी कॉलोनी बन चुकी है। इसके लिए आवश्यक है कि हमको आगरा बॉम्बे रोड पर, इधर फतेहगढ़ रोड पर, बजरंगगढ़ रोड पर, यहां हमको आवासीय प्रगति के लिए हमको जमीन ढूंढना पड़ेगी, मास्टर प्लान बनाना पड़ेगा। मास्टर प्लान, सुनियोजित प्लान आप नहीं बनाओगे तो गुना को, शहर को आप कैसे आगे बढ़ाओगे? आज हालत यह है कि ट्रैफिक का आप हालत देख लो, कोई अंदर घुस नहीं सकता। आपके नए नए एरियाज डेवलप करना पड़ेगा, मार्केट प्लेसेस तैयार करना पड़ेगा, और किसी प्रकार हम छोटे छोटे उद्योगों को आगे बढ़ाना चाहते हैं। यहां पर छोटे छोटे उद्योग पहले थे, धीरे धीरे बंद होते चले गए। नोटबंदी में जो कुछ बचा था सो और बंद हो गया।
आज गुना एक <clears throat> कृषि के मामले में एक अच्छा उत्पादन क्षेत्र बनता चला जा रहा है। यहाँ के कृषि उप, उपज मंडी में अच्छे व्यापारी हैं, उनकी सहूलियतों पर ध्यान देना पड़ेगा। कैसे हम लोग कृषि पर आधारित उद्योग के बारे में सोच सकते हैं, इस पर चर्चा करनी पड़ेगी। इन सब बातों का उल्लेख आप लोगों ने जो किया है, मैं इस बात से कहना चाहता हूं कि काफी अच्छा ढंग से इन्होंने, पंकज ने जिन लोगों के साथ तैयार किया है, मैं इस बात के लिए इसको बधाई देता हूं कि इस लड़के में सोच है, कैसे गुना शहर को सुंदर और बनाया जा सकता है, इस पर यह कल्पना करता है। ऐसी बातों को हम लोगों को उसको ज्यादा बढ़ाई देना चाहिए। और मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं, पिछले एक साल से मैं पूरे Madhya Pradesh में घूम रहा हूं। मुझे पार्टी ने छियासठ ऐसी सीटों पर जाने के लिए कहा था जहां हम लोग निरंतर चुनाव हारते चले आ रहे हैं। पूरे प्रदेश का मैंने दौरा किया है। आचार संहिता के पहले लोग डरे हुए थे, खुलकर सामने नहीं आ रहे थे, लेकिन आचार संहिता के आने के बाद एकदम से असंतोष की बाढ़ सरी की आई है, वही लहर आई है पूरे प्रदेश में, और भारतीय जनता पार्टी को हराने का जनता ने संकल्प ले लिया है। कई जगह से मेरे पास शिकायतें आती हैं, जनता के लोग शिकायत करते हैं जो राजनीति में नहीं है, कि साहब जनता कांग्रेस को जिताना चाह रही है, कांग्रेसी सुस्त क्यों है?
Madhya Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री व वर्तमान सांसद दिग्विजय सिंह ने बीजेपी सरकार और केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia पर जमकर निशाना साधा है। दरअसल पूर्व सीएम दिग्विजय Madhya Pradesh के विधानसभा चुनाव प्रचार के दौरान गुना आए थे। यहां उन्होंने कांग्रेस प्रत्याशी पंकज कनेरिया के समर्थन में विशाल जनसभा को संबोधित किया था। उन्होंने कांग्रेस कार्यकर्ताओं को संपर्क, संवाद, समन्वय और सामंजस्य का मंत्र दिया। उन्होंने कहा कि scindia के साथ मिलकर गुना जिले में एनएफएल गैल पाइपलाइन लाए थे। जिले में सिर्फ 22 विधायक scindia के समर्थन में थे, इसलिए मुख्यमंत्री नहीं बनाया जा सकता था। दिग्विजय ने आगे कहा कि jyotiraditya scindia को सरकार गिराने के लिए कभी माफ नहीं करेंगे। व्यापम की जांच शुरू हो गई थी, इसलिए हड़बड़ाकर शिवराज ने सरकार गिरवाई। 25 से 50 करोड़ में विधायक खरीद कर सरकार बनाई। 15 महीने छोड़कर पिछले 5 साल में जितना भ्रष्टाचार देखा है, उम्मीद नहीं थी। दिग्विजय ने बताया कि कांग्रेस कार्यकाल में टोल नीति लाए, जिससे सड़कें सुधरी, बिजली संयंत्रों से बिजली मिल रही। इतने समय के कार्यकाल में मुझ पर किसी ने भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगाया, जिसने लगाया उन पर मैंने मुकदमा दायर किया। बीजेपी हमारे घोषणा पत्र की नकल कर रही है।
scindia और बीजेपी के राघोगढ़ प्रत्याशी पर निशाना साधते हुए कहा कि जहां रहो ईमानदारी से रहो, दगा दोगे तो जनता विश्वास नहीं करेगी। दिग्विजय सिंह ने दावा किया कि कांग्रेस सरकार में व्यापम घोटाले की जांच हो रही थी और shivraj singh chouhan को आरोपी बनाया जा सकता था, इसलिए jyotiraditya scindia के साथ मिलकर हड़बड़ाकर षड्यंत्र रचा गया और 25 से 50 करोड़ रुपए देकर विधायक खरीद लिए। पूर्व सीएम के मुताबिक भाजपा की 18 साल सरकार रही, लेकिन जितना भ्रष्टाचार बीते 5 सालों में देखा गया है उतना कभी नहीं हुआ। दिग्विजय ने आह्वान किया कि scindia, शिवराज और उनके समर्थकों की दगाबाजी की एक ही सजा है कि उन्हें वोट न दिए जाएं और साल 2023 में मतदाता भाजपा के खिलाफ मतदान करें। दिग्विजय ने, ने दावा किया कि आचार संहिता लगने से पहले Madhya Pradesh की जनता में भय था, लोग डरे हुए थे, लेकिन आचार संहिता लगने के बाद भाजपा के खिलाफ असंतोष की लहर आ गई है। जनता ने भाजपा को हराने का संकल्प ले लिया है। गुना विधानसभा प्रत्याशी पंकज कनेरिया के समर्थन में शहर के हृदय स्थल लक्ष्मीगंज में सभा को संबोधित करने के दौरान दिग्विजय सिंह ने jyotiraditya scindia और shivraj singh chouhan को भी आड़े हाथों लिया। दिग्विजय ने बताया कि साल 1980 में वे और अर्जुन सिंह madhavrao scindia को कांग्रेस में लाए थे। इसके बाद माधवराव ने अच्छा काम किया, उनके साथ मिलकर गैस पाइपलाइन योजना को गुना लाने में सफल हुए, जिसके बाद एनएफएल और गेल जैसे संयंत्र गुना जिले को मिल सके। लेकिन jyotiraditya scindia उम्मीदों पर खरे नहीं उतरे। दिग्विजय के मुताबिक सीएम रहते हुए उन्होंने कभी गुना संसदीय क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं किया था। इसके बावजूद ज्योतिरादित्य कांग्रेस छोड़कर भाजपा में चले गए और भाजपा ने उन्हें भाई साहब बना दिया। पूर्व मुख्यमंत्री ने गुना के चुनावी मंच से केंद्र सरकार और भाजपा पर आरोप लगाया कि देश भर में ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि साल 2014 तक कुछ हुआ ही नहीं था, जबकि कांग्रेस की नीतियां और कार्यों की वजह से ही मोदी जी जैसे गरीब घर के व्यक्ति प्रधानमंत्री पद तक पहुंचे। पूर्व मुख्यमंत्री ने देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की जयंती पर उनका स्मरण करते हुए बताया कि नेहरू और महात्मा गांधी की नीतियों की वजह से देश एकजुट है। उनकी नीतियों का ही नतीजा है कि सीलिंग जैसी बड़ी प्रक्रिया के दौरान चाइना और फ्रांस की तरह भारत में खूनी क्रांति नहीं हुई। सीलिंग के जरिए गरीबों को जमीनें मिली, जो खेती करता था उसे पट्टा दिया गया। देश को एकजुट करने का श्रेय महात्मा गांधी, पं नेहरू और देश के संविधान को जाता है। दिग्विजय ने अपने कार्यकाल में बिजली समस्या को लेकर हो रही चर्चाओं पर स्पष्टीकरण देते हुए बताया कि मप्र का विभाजन होने की वजह से कोयला खदानें छत्तीसगढ़ में चली गई थीं।
लेकिन इस समस्या पर वह काम कर रहे थे और कहते थे कि साल 2007 तक सब सामान्य हो जाएगा। बाद में वही हुआ। पूर्व सीएम ने उमा भारती, सुंदरलाल पटवा और विक्रम वर्मा जैसे नेताओं द्वारा उन पर लगाए गए भ्रष्टाचार के आरोपों पर बताया कि यह तीनों ही नेता एक भी आरोप सिद्ध नहीं कर सके। इनमें से सुंदरलाल पटवा और विक्रम वर्मा ने तो समझौता भी कर लिया। दिग्विजय ने ऐलान किया कि वह तीन दिसंबर को उन सभी नेताओं के पोलिंग बूथ का रिजल्ट देखेंगे जो अपने आप को बड़ा नेता मानते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं चलेगा कि बड़े नेता अपना पोलिंग बूथ हार जाएं। भारतीय जनता पार्टी का विधायक रहे गुना का विकास नहीं हो पाने का दावा करते हुए दिग्विजय ने शहर के विकास के रास्ते भी सुझाए। दिग्विजय सिंह ने सुझाव दिया कि गुना की सीमाओं और आवासीय क्षेत्र का विस्तार होना चाहिए, तभी गुना विकसित हो सके। इसी तरह कृषि के क्षेत्र में अपार संभावनाओं को देखते हुए दिग्विजय सिंह ने नानाखेड़ी मंडी में व्यापारियों के लिए सहूलियतों पर ध्यान देने की आवश्यकता जताई। वीरेंद्र रघुवंशी, संजीव विजयवर्गीय, शत्रुघ्न शर्मा, अविनाश पारोछिया, मोहित शर्मा, राज बहादुर, रामनाथ, रविंद्र जैन कैंची बीड़ी, सौरभ गुप्ता, अंशुल जैन, पंकज जैन, गौरव जैन आदि इस जनसभा में उपस्थित थे।